चुनाव में बीजेपी का वर्कर डिमोरलाइज था, आप ये कहना चाहते हैं?
बहुत ज़्यादा।
ओके।
पहले इस वजह से था, फिर जो टिकट वितरण हुआ उसकी वजह से हुआ।
हम्म।
उस, उसको लगा कि हमारी तो कोई भूमिका ही नहीं रह गई।
नहीं सर, लेकिन फिर उड़ीसा उड़ीसा जैसा भी तो राज्य जहाँ स्वीप कर लिया आपने, गुजरात आप स्वीप किया, आप एमपी स्वीप किए।
तो वही अंतर है कि जहाँ काम हो रहा था, आप देखिए केरल देख लीजिए, तमिलनाडु देख लीजिए,
हम्म।
इसमें एक डिफरेंस है।
जहाँ स्टेट लीडरशिप, स्टेट मशीनरी काम कर रही थी, वहाँ आपको फर्क दिखाई देगा।
हम्म।
2014 से 19 के बीच में आपको फर्क।
आया बंगाल का उदाहरण देता हूं फिर आप मैं आपको। बंगाल में बंगाल में क्या हुआ? बंगाल भी आपके लिए डिबेकल हुआ बीजेपी के लिए। तो बंगाल के प्रदेश अध्यक्ष को तो आपने मंत्रिमंडल में जगह दी हुई है। अब
देखिए मंत्रिमंडल की तो बात मत कीजिए, कई जो है नॉन परफॉर्मर्स को एक तरह से पुरस्कृत किया गया है, तो उसकी बात तो छोड़ दीजिए। तो इस इसलिए जो है
या चार हैं, किसी का फोन आए, ये चार हैं बता रहा हूं मैं आपको।
<laughs> नहीं नहीं ऐसा हम कुछ नहीं चाह रहे, ले, लेकिन लेकिन आप ये देखिए पश्चिम बंगाल की अगर आप बात करेंगे तो उसकी अलग से पूरी बात हो सकती है कि हाँ। क्यों ऐसा हुआ। पश्चिम बंगाल में ऐसा होने के, पश्चिम बंगाल की राजनीति को समझना पड़ेगा, ममता बनर्जी की राजनीति को समझना पड़ेगा।
एनीवे, मैंने तो ये इसलिए कहा था कि अगर ऐसा था कि अगर मतलब कि लीडरशिप बहुत कुछ डिसाइड करती है तो वहां आप चुनाव हारे गए, बुरी तरीके से हारे, और वहां अपने अपने प्रदेश अध्यक्ष को आप यहां दिल्ली में बैठा के लिए आए। मैंने तो इसलिए ये बात आपसे कही थी। एनीवे,
नहीं देखिए, उत्तर प्रदेश का तो एक उदाहरण हमेशा ध्यान में रखना चाहिए। अमित शाह ने उत्तर प्रदेश,
उत्तर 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 हाँ बोल लीजिए आप, उत्तर उत्तर प्रदेश वाले सुन रहे हैं कि वो पार्टी अध्यक्ष बनना चाह रहे हैं।
अमित अमित शाह ने उत्तर प्रदेश साधा कब था? जब वो प्रभारी बने थे।
चौदह में।
तेरह में
तेरह में
तेरह ठीक है, तेरह से चौदह के बीच।
प्रभारी बने तो उन्होंने संभाला था। और इस बार प्रभारी कौन था? बैजयंत जय पांडा, जो ओडिशा से चुनाव लड़ रहे थे।
हम्म। आप ये बात पहले भी कह के गए थे, मुझे लगा वो प्रभारी कुछ ही नहीं करता है, प्रभारी का बात का
नाम भी याद नहीं होगा।
किसने कहा?
दोष देते हैं, वहां प्रदेश अध्यक्ष करेगा जो करेगा।
किसने कहा ये? नहीं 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 नहीं, ये थोड़ा सा ये ठीक है, प्रदेश अध्यक्ष, संगठन महामंत्री, सबकी अपनी भूमिका है, लेकिन प्रभारी का तो काम ही, वो चुनाव भर के लिए ही तो है मूल रूप से, उसका काम क्या है?
चुनाव के लिए कोऑर्डिनेशन।
और राष्ट्रीय अध्यक्ष को ये तो पूछना चाहिए ना भाई, प्रभारी नहीं तो कौन देख रहा है? और मैं फिर से कह रहा हूं, देखिए कई बार होता है जब सरकार बहुत पावरफुल होती है तो संगठन को थोड़ा तो उसके साथ संतुलन में कमजोर होना पड़ता है। ये मैं बहुत शब्द इस्तेमाल कर रहा हूं दोनों, जब बहुत मजबूत सरकार होती है तो संगठन को कमजोर होना ही पड़ता है, क्योंकि ऐसा नहीं होगा कि संगठन अपने लिहाज से चलेगा, सरकार की ही नीतियों योजनाओं को प्रोपेगेट कर रहा होता है। लेकिन ऑर्गेनाइजेशन के लोगों के लिए रेगुलर काम देना, उनको एम्पावर करना, उनको ये एहसास हो कि हम चला रहे हैं, ये बड़ी बात होती है।
हम्म। अब मुझे आपकी बातें सुन के ये लग रहा है,
अब 19 से 24 में मुझे नहीं पता, मैं इसको पूरा कर लूं, 19 से 24 में मुझे नहीं पता, लेकिन 14 से 19 में जब ये अशोक रोड पे भाजपा का दफ्तर था तो एक मंत्री हर मंगलवार या
हम्म।
हर मंगलवार
किसी एक दिन बैठता था। मुझे नहीं पता है 19 से 24 में बैठता कि नहीं, अगर कोई बैठता होगा तो अच्छी बात है, लेकिन तब बैठता था।
लोग जाके मिलते थे। अब इस नए वाले कार्यालय में किस कमरे में कौन कब बैठता है मुझे नहीं पता।
आपको
चौदह चौदह जब जीती भाजपा तो कौन था प्रदेश अध्यक्ष?
नहीं, तब तो लक्ष्मीकांत वाजपेयी थे।
तो बहुत बढ़िया चल रही थी पार्टी। नहीं नहीं नेशनल प्रेसिडेंट पूछ रहा हूँ।
नहीं, नेशनल प्रेसिडेंट तो चौदह में तो राजनाथ सिंह थे।
राजनाथ सिंह।
हाँ, तो बहुत बढ़िया चल रही थी पार्टी इसका मतलब उस वक्त।
नहीं, बहुत बढ़िया नहीं थी, लेकिन चौदह में दो चीजें थी।
हम्म
एक तो 2004 से 14 की दूसरी सरकार थी।
हम्म।
यहां उत्तर प्रदेश के उदाहरण को आपने कहा था ना कि उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, वहां अभी भाजपा जा रही है, यहां भाजपा जमी हुई है। यहां 10 साल से आपकी केंद्र की सरकार है, 7 साल से आपकी राज्य की सरकार है। आप ऐसे इग्नोर नहीं कर सकते।
नहीं मतलब नहीं।
तो उम्मीदें बढ़ती हैं वर्कर की, और जब उसका काम नहीं होता है, उसको काम नहीं मिलता है, तब वो निराश होता है।
सर मैं दो निष्कर्ष पर पहुंच रहा हूं आपकी बातें सुन के ही कि या तो देश में या उस प्रदेश के अंदर ऐसे हालात हों कि जनता के मूड से आपको एक फिलिप मिल जाए, आपको एक आप, आ, आपको सहायता मिल जाए तो आपका काम आसान हो जाता है। आप चुनाव जीतना चाहते हैं, सरकार बदलना चाहती है तो आप उड़ीसा जैसा कुछ कर देंगे, या फिर आपको अमित शाह ही चाहिए, अमित शाह जैसा ही आदमी चाहिए
देखिए
नहीं, आदमी नहीं चाहिए, सिस्टम चाहिए,
पार्टी को गियर अप रखने के लिए।
सिस्टम चाहिए।
उस तरह से काम करने वाला चाहिए, उस तरह का डेडिकेशन चाहिए।
नहीं तो है इस है इस पार्टी में अमित शाह के अलावा कोई आदमी ऐसा?
अब आप, आप नहीं नहीं, सवाल यह है कि अब अब ये तो पार्टी बताएगी कि ऐसा है कि नहीं। जिसको जिम्मेदारी दी थी उसको देकर देख लिया कि क्या फायदा हुआ, क्या नुकसान हुआ। अब इसका आकलन पार्टी को करना चाहिए।
अब तो वैसे भी अब नड्डा जी मंत्री बन चुके हैं और नया अध्यक्ष आना है।
नया अध्यक्ष चुनते समय जो है इस बात को ध्यान में रखना चाहिए। 14 से 19 के बीच में आपको एक शिकायत किसी मंत्री की नहीं मिलेगी कि उसने अमित शाह से मिलने का समय मांगा और नहीं मिला। 19 से 24 के बीच में आपको कैबिनेट मिनिस्टर्स शिकायत करते हुए मिल जाएंगे।
या तो हमारे राजभर साहब कहते फिरते थे, वो तो इस बात पर गौरव महसूस करते थे, हम तो दिल्ली वालों से मिलाते हैं और अमित शाह अमित शाह से मिलाते हैं, ये ये वो कहते थे। नहीं तो अब आ, दस साल
नहीं नहीं, हालांकि राजभर साहब वाले पे मैं एक टिप्पणी जरूर कर दूं। राजभर साहब जैसे लोगों का ऐसे आना जाना ये भी किसी पार्टी के लिए बहुत अच्छा नहीं है, ये जरूरी टिप्पणी है।
पार्टी को लग रहा था कि इनकी जरूरत है, अहमियत है।
नहीं ठीक है, अच्छा है, वो कई जिलों में उनका मतदाता समूह है। और दारा सिंह चौहान तो आ, मतलब सुधाकर सिंह के हार गए, जबकि वहां तो राजपूत भी नहीं कि कह देते कि उन्हें राजपूतों ने दे दिया, इसका मतलब कि नाराजगी तो कुछ और थी ना।
हम्म
दारा सिंह गए, पलट के आए, फिर आए, ऐसे नहीं चलता है ना राजनीति में, ये वाला भी ठीक नहीं।
हम्म। अभी आप किनके नाम सुन रहे हैं? आ, कौन हो सकता है अध्यक्ष?
देखिए जिनके भी नाम हम चुनावों के
सुनील बंसल का, विनोद तावड़े साहब का नाम चल रहा है।
देखिए, एक तो ये कि भारत
एक ये एक ये मैंने तो यूपी वाली जो मैंने बात की ना, कई लोग कहते हैं केशव प्रसाद मौर्य भी रेस में आ गए हैं,
भारतीय जनता पार्टी में देखिए जानते भारतीय जनता पार्टी में ऐसा करते हैं कि नाम चल गया तो कट गया, तो नाम जिसका चलता है उसका तो फिर <laughs> और नहीं होता है।
नहीं, एक तो ये कि नाम चल गया तो कट गया, लेकिन संगठन से बाहर तो नहीं जाएंगे ना। वैसे तो ये है कि आप किसी को भी बना देंगे तो अच्छा ही है।
बस संगठन बाहर नहीं जाएंगे।
जैसे मोहन यादव को बनाए तब लोगों को ध्यान में आया कि तो भाई लंबे समय से विधायक हैं,
मंत्री भी है।
शिक्षा मंत्री रह चुके हैं,
टिकट नहीं मिला था तब, तो आदमी मान लेता है। और ऐसे ही जब भाजपा में आप कहेंगे तो सबसे स्वाभाविक एलिवेशन क्या होता है, वो होता है कि भाई जनरल सेक्रेटरीज क्या है।
जनरल सेक्रेटरी
तो अभी दो सबसे पावरफुल जनरल सेक्रेटरीज कौन है?
सुनील बंसल और विनोद तावड़े,
विनोद तावड़े।
हम्म।
एक राजस्थान से आते हैं, एक महाराष्ट्र से आते हैं। अब प्लस कहें तो भाई अमित शाह जी के दोनों विश्वस्त हैं, नरेंद्र मोदी भी उनको अच्छा मानते होंगे। इसके अलावा क्या कहा जाता है?
तो ये भी तो बड़ी क्वालिफिकेशन है ना किसी का विश्वस्त होना।
बिल्कुल बिल्कुल क्वालिफिकेशन है।
हाँ बिल्कुल बिल्कुल, लेकिन अब वही है,
लेकिन ये ज़रूरी है क्या?
ले, लेकिन सिस्टम तो ऐसे ही चलता है ना।
सिस्टम तो ऐसे ही चलता है, वो भी वो भी चुनावी सिस्टम।
आप आप जिसकी क्वालिटीज के बारे में जानते हैं, जिसके बारे में जानते हैं कि इसकी कमी क्या है, इसकी अच्छाई क्या है, उसी के बारे में तो फैसला करेंगे।
सर मतलब हैंडपिक्ड होगा ना जो होगा।
नहीं लेकिन दोनों संगठन के लोग हैं ना।
जरूरी नहीं है। उस उसमें बहुत बड़े स्तर पर डिस्कशन होता है,
और काफ़ी लंबे समय से काम कर
मैं क्या
उसमें संघ के लोग भी शामिल होते हैं।
ये नहीं कि मोदी जी के अमित शाह जी के दो लोग बैठे आए भाई इसको बना दो। ऐसा नहीं।
नहीं, कम से कम पिछले फैसले के बारे में तो मेरे कहने में मुझे दिक्कत हो रही है कि ऐसा था कि नहीं था, <clears throat> लेकिन आमतौर पर ऐसा होता नहीं है।
देखिए मैं
अच्छा।
आरएसएस बहुत ज़्यादा ढील देता है, मतलब कोई हस्तक्षेप नहीं करता। आप याद कीजिए 2004 का, 2009 का चुनाव हारने के बाद जब दिल्ली में जो सेकेंड जनरेशन के नेता थे, आपस में कोई समझौता नहीं हो रहा था, सब एक दूसरे की टांग खींच रहे थे, तब हस्तक्षेप किया था संघ ने।
हम्म।
दिल्ली में 4-5 दिन मोहन भागवत जी बैठे थे, सबसे बुलाकर मिले और उसके बाद उन्होंने घोषणा की कि अध्यक्ष कौन होगा। पार्टी ने नहीं तय किया था।
हम्म। मतलब जब
पहले उन्होंने जो है मनोहर पर्रिकर को ऑफर दिया था। मनोहर पर्रिकर ने कहा कि मैं गोवा नहीं छोड़ सकता।
जब पार्टी में कंफ्यूजन होता है तब आरएसएस आती है कुछ कोई फैसला करवाने के लिए।
हाँ
अब जरा दो बातें मुझे करनी है। एक तो ये कि जो भी अध्यक्ष बनेगा अभी सामने चुनाव है असेंबली के इलेक्शन महाराष्ट्र का इलेक्शन आ रहा है हरियाणा का इलेक्शन है झारखंड का इलेक्शन है और अभी से लोगों के मन में धारणा है कि ये तीनों इलेक्शन बीजेपी हार रही है।
हरियाणा का हरियाणा का इलेक्शन
सच बताऊँ आपको मतलब कि भाई आसान बिल्कुल नहीं है ये, ये तीनों इलेक्शन।
देखिए महाराष्ट्र और हरियाणा के तो जो नतीजे आए हैं वो बहुत, झारखंड में तो फिर भी वैसा नहीं हुआ है।
साफ़ साफ़ बता रहे हैं वही आपको। झारखंड झारखंड में आप अपना एक एक ट्राइबल सांसद नहीं जीता पाए भाई।
नहीं नहीं, लेकिन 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 फिर भी झारखंड में, हाँ
हाँ, सारी ट्राइबल सीटें हार गए।
सारी ट्राइबल सीटें आप हार गए।
झारखंड में वैसी स्थिति नहीं रही। महाराष्ट्र हरियाणा तो आप नंबर्स में बहुत डाउन हो गए।
तो मतलब आपको
और आपका वोट शेयर गिर गया वहाँ
हाँ
अब वो काम कौन करेगा? अब वो जो नया आदमी आएगा वो करेगा या ये काम भी मोदी जी अमित शाह को ही करना पड़ेगा? पार्टी को पंप करो अमित इन, इन, इनके अंदर थोड़ा उत्साह भरो। कौन करेगा ये काम?
देखिए मुझे लगता है कि ये भ्रम भी बाहर होना चाहिए, ये काम करना अध्यक्ष को पड़ेगा।
बिल्कुल।
मोदी जी सबसे बड़े नेता हैं, उनकी अपनी ब्रांड वैल्यू है, अमित शाह कमाल के संगठन करता है, लेकिन वो दो बड़े मंत्रालय चला रहे हैं।